Dosto Instagram पर काफ़ी पर्सन को एक प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा है। प्रॉब्लम यह है, जैसे ही वो इंस्टाग्राम को ओपन करते हैं और कोई भी स्टोरी लगाते हैं, स्टोरी में वो चाहे पिक्चर लगाते हैं, फ़ोटो लगाते हैं या फिर जो है कोई भी video लगाते हैं, तो प्रॉब्लम ये आ रही है कि उनकी जो वो स्टोरी है वो उल्टी हो जाती है। पोस्ट होने के बाद में, upload होने के बाद में वो उल्टी हो जाती है या फिर rotate हो जाती है। इस तरह से काफ़ी पर्सन की प्रॉब्लम है जिनके डीएम्स हमें देखने को मिल रहे हैं। वो कह रहे हैं कि भाई स्टोरी के अंदर प्रॉब्लम आ रही है कि स्टोरी lagane ke bad में वो ulti ho jati hai, rotate ho jati hai, हम इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें। तो इस video के अंदर मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ, कैसे इसको सॉल्व कर सकते हो। इसलिए आपको video को स्किप करके नहीं देखना है, video को एंड तक देखना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, हमने अपने इंस्टाग्राम को यहाँ पर ओपन किया हुआ है। ओपन करने से पहले आपको सबसे पहले जाना होगा अपने प्ले स्टोर के अंदर। यहाँ से प्ले स्टोर को ओपन करना है और प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद में यहाँ पर आपको सर्च करना है इंस्टाग्राम। तो यहाँ से हम इंस्टाग्राम सर्च करेंगे। इंस्टाग्राम को सर्च करने के बाद में इंस्टाग्राम हमारे सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हो इंस्टाग्राम का अपडेट जो है आया हुआ है, हमें इसको अपडेट कर लेना है। अगर आपको भी अपडेट यहाँ पर दिखता है तो अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के बाद में आपकी जो वो प्रॉब्लम होगी वो फिक्स हो जाएगी। अगर आपको ऐसा लगता है कि अपडेट करने के बाद भी हमारी ये प्रॉब्लम फिक्स नहीं हुई, तो आपको करना क्या होगा, आपको जो है इंस्टाग्राम का ओल्ड वर्जन डाउनलोड कर लेना है, उसको यूज़ करना है 2 या 3 दिन या 4 दिन के लिए, जब तक ये प्रॉब्लम आ रही है। ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है मैं आपको वो बता देता हूँ पहले। ये प्रॉब्लम इसलिए आ रही है क्योंकि इंस्टाग्राम के अंदर अपडेशन चल रही है और ये इंस्टाग्राम का एक बग है, इंस्टाग्राम की तरफ से ही एक ग्लिच है जिसकी वजह से आपको इस तरह की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। ये लेटेस्ट वर्जन के अंदर है। अगर आप जो है इसका ओल्ड वर्जन डाउनलोड करके आप उसको यूज़ करते हो तो उसमें आपको ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। ओल्ड वर्जन को कैसे डाउनलोड करना है उसका लिंक मेरी video के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। वहाँ पर जा करके जो है आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे और ओल्ड वर्जन के इंस्टाग्राम को डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद में आपकी जो ये प्रॉब्लम होगी वो 100% सॉल्व हो जाएगी। अगर आप ये चाहते हैं कि हम ओल्ड वर्जन डाउनलोड नहीं करते, हम तो लेटेस्ट वर्जन के अंदर ही जो है इसको यूज़ करना चाहते हैं और हम ये चाहते हैं कि भाई लेटेस्ट वर्जन में ही हमारी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो, तो उसके लिए आपको 2 या 3 दिन वेट करना होगा और इंस्टाग्राम के जितने भी अपडेट आते हैं उनको अपडेट करते रहिए, उसी के साथ में आपकी ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी, क्योंकि ये इंस्टाग्राम की तरफ से आने वाले अपडेट के साथ में ऑटोमेटिकली फिक्स हो जाएगी। I hope कि आपको ये video अच्छी लगी। अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली video में।